make in India से पहले तक भारत में कुछ हद तक ही मैन्युफैक्चरिंग देखने को मिलती थी, लेकिन जब से make in India को पीएलआई का साथ मिला है, भारत मैन्युफैक्चरिंग हब बनने की ओर तेजी से अग्रसर हो चला है। क्योंकि पहले यूरोप, अमेरिका, चीन सब कोई अंधाधुंध तरीके से भारत में ही अपना प्रोडक्ट्स डंप करने में लगे थे, पर भारत ने इंपोर्ट ड्यूटी और पॉलिसी में बदलाव किया है। तब से भारत में निवेश के साथ ही साथ नई फैसिलिटी लगने की होड़ सी लग गई है और अब वो देश समझ चुके हैं कि अगर भारत में टिकना है तो make in India का हाथ थामना होगा। और इसी कड़ी में फ्रांस की दिग्गज टायर निर्माता कंपनी Michelin भारत में लोकली पैसेंजर व्हीकल टायर के उत्पादन पर सक्रियता से विचार कर रही है। बता दें कि लोकल मैन्युफैक्चरिंग से कंपनी को भारत में अपने ऑपरेशंस को बढ़ाने में मदद मिलेगी। साथ ही साथ हम आपको यहाँ ये भी बता दें कि भारत सरकार ने 2020 में लोकल मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा देने के लिए मोटर कार्स, बसें, लॉरी और मोटरसाइकिलों में उपयोग किए जाने वाले नए न्यूमेटिक टायरों के आयात पर ही प्रतिबंध लगा दिया था और जिसका परिणाम आप खुद देख सकते हैं। अब फ्रांस की ये कंपनी भारत में देशी रूप से टायर का निर्माण करेगी। बता दें कि Michelin, जिसके सड़सठ संयंत्रों के साथ 175 देशों में उपस्थिति मौजूद है, वर्तमान में भारत में विशेष रूप से परफॉर्मेंस ओरिएंटेड मॉडल के लिमिटेड क्वांटिटी में प्रीमियम टायर बेचती है। तो यहाँ आप समझ गए होंगे कंपनी में दम है। और जहाँ ये कंपनी पहले भारत में अपने इंपोर्ट के जरिए काम किया करती थी, अब भारत के फैसलों की वजह से भारत में अब वही कंपनी अपनी जड़ें गहरी करने के लिए निवेश के साथ ही साथ प्रोडक्शन फैसिलिटी का भी विस्तार कर रही है। आपको बता दें कि कंपनी भारत में पैसेंजर व्हीकल टायर के लोकल प्रोडक्शन में निवेश करने के लिए उत्सुक है। वहीं नए निवेश को लेकर कंपनी ने कहा है कि वो अंडर प्रोसेस है, मतलब कंपनी आने वाले कुछ ही समय में कुछ बड़ा सरप्राइज देने वाली है। वहीं Michelin वर्तमान में भारत में ट्रक और बस के रेडियल टायर में अपनी मौजूदगी बनाए हुए है और जिसकी चेन्नई में प्रोडक्शन फैसिलिटी है और उसकी स्थापित क्षमता तीस हज़ार टन प्रति वर्ष से अधिक है। कुल मिलाकर Michelin की भारत में पैसेंजर व्हीकल टायर सेगमेंट में potential entry Indian tyre industry और सरकार की make in India पहल के लिए एक महत्वपूर्ण बढ़ावा हो सकती है। वहीं इसकी अर्थव्यवस्था पर भी सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। देखा जाए तो भारत के लिए गए हालिया फैसलों ने आत्मनिर्भर भारत पहल में एक नई जान फूंकने का काम किया है।